करनाटक केशी मोगा में दिल दहला देने वाला हाथसा हुआ है आपको बता दे कि करनाटक केशी मोगा जीले में गुरुवार देर रात ट्रक में भर कर ले जा रहे विस्पोटक यानी डाइनमाइट में धवाका हो गया जिसमें अब तक कम से कम 15 लोगों की मोथ हो गई है माना यह भी जा रहा है कि यह विस्पोट खनन के उदेश्य से ले जाये जा रहे थे दमाके के बाद घरों की खिड़कियों के शीशे भी तूट गए लोगों ने फोटो सोशल मीडिया पर पोस्ट की है बताया जा रहा है कि पत्त्रों को तोड़ने के लिए विस्पोटक ले जाया जा रहा था तभी शीव मोगा के अबल गेरे गाउं के पास ब्लास्ट हो गया दमाका इतनी तेज था कि शीव मोगा के नस्दी की जी ने चिक मंगलूर तक इसकी आवाजी सुनाई दी और आसपास के इलाकों में भुकंप जैसे जटके महसूस किये गए वहीं मामले की गंबीरता को देखते हुए मुख्य मंतरी बीएस येद्यूरप्पा ने उचस्तरिय जाच के आदेश दे दिये हैं सुचना मिलने पर शुकरवार सुभे पुलिस और अधिकारियों के चिम घटनास्तल पर हुना सोट गाउं पहुंची पुलिस ने पूरे इलाकों को सील कर दिया है यहां यह भी बता दे कि जिस गाड़ी में विस्पोटक ले जाय जा रहा था उसके परकच्छे उड़ गए कुछ लोगों का दावा है कि एक के बाद एक पचास डाइनमाइट ब्लास्ट हुए दमाके की वज़े से आसपास के घरों के शीशी तूट गए लोगों को लगा की भुकम पाया इसलिए लोग घबराहत में घरों से बाहरा गए विस्पोटक की गंद भी आठ से दस किलोमेटर तक महसूस की गई शीव मोगा करनाटक के मुख्यमंत्री बियेस योधी रप्पा का ग्रेह जीला है शीव मोगा ग्रामिन के विधायक अशोक नाईक ने बताया कि हर जगह दुआ ही धुआ था कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था शीव मोगा के डिप्टी कमिशनर केवी शीव कुमार ने बताया कि पूरे इलाके की घेराबंदी कर दी गई है उन्होंने घटना स्तल पर और विस्पोटक पड़ा होने की आशंका जिताई है वहीं बताती चले कि पीएम नरेंदरमोदी ने सोचल मीडिया पर ट्विट कर दुख व्यक्त किया है कि लोगों के जानगवाने को लेकर दुखी हूँ उनके परिवार के साथ मेरी समवेदनाए हैं गायलों के जल्दी ठीक होने की कामना करता हूँ हाथसे से प्रभावित हुए लोगों को राजे सिरकार जल्द मदद पहुचाएगी माना जा रहा है कि विस्पोठक खनन के उदेशी से ले जाये जा रहे हैं पत्थर तोड़ने के एक स्थान पर रात साड़े दस बजे के लगबग यह धमाका हुआ जिसने ना केवल शिमोगा बलकि आसपास के और जीलों में भी जटके महसूस किये दे हैं बताया जा रहे है कि साथ से में 15 लोगों की मोथ हो गई है और आसपास के शेतर में जटके महसूस किये गए पर त्यक्ष दर्शियों का कहना है कि विस्पोठक इतना तेज था कि घरों की खिड़की के शीशे चूट गए और सड़कों पर भी दरार उत्पन हो गई दमाके से ऐसा लगा जैसे भूकम पा गया हो और भूगर्भ वेज्ञानिकों से संपर्क किया गया ऐसे ही लेटेस खुबरे पाने के लिए बेल आइकन को फ्लिक करें हमारी चैनल को लाइफ, शेर और सब्सक्राइब करें घन्नेवार प्रफेक्ट वेन्य वेडिंग लाँचिंग आपटी राज गाराना जोती गारन आजे बेटी बैंक एंटरप्राइब